सबको जय मसीह की। Praise the Lord, God bless you all. मैं प्रभु का दास फिर एक बार इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। आमीन, हालेलुया। आज मेरा विश्वास है परमेश्वर फिर एक बार आपके जीवन में अपने सामर्थ्य हाथ को लाने जा रहे, अपनी दया के हाथ को दिखाने जा रहे, क्योंकि जो आज परमेश्वर ने आपके और मेरे लिए रखा है वो काफ़ी ज़्यादा सामर्थ्यशाली है। और मेरा विश्वास है जो लोग आज इस वचन को सुनने वाले हैं, जो, जो सुन रहे हैं, सुनकर समझने वाले, आज परमेश्वर की नई सामर्थ को देखने वाले। आमीन, हालेलुया। आज मैं एक स्पिरिट को एक्सपोज करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप एक मिस्ट्री को समझे। हमें चर्चेस में जो सिखाया गया अब तक, ठीक है, एक मोटिवेशन के तौर पर वो एक अच्छी बात है कि हमें वो सीखना जरूरी था, लेकिन आज बहुत लोगों को उसके पीछे की मिस्ट्री नहीं पता और आज वही मिस्ट्री मैं आपको रिवील करने जा रहा हूँ। जो सबसे पहला स्पिरिट मनुष्य के जीवन में अधिकार जमाता है वो है शेम, शर्म। और उस, और आज उसी शर्म के स्पिरिट को हम डिफीट करेंगे, आज हम हराएंगे Yeshu Masih के नाम से। आमीन। कितने लोग तैयार हैं? जो लोग तैयार है कमेंट्स में फायर और फायर ही लिखिए। आज आपकी फायर उस स्पिरिट को जला देगी, लेकिन आपको समझना है उस स्पिरिट को डिफीट कैसे करना है, उसको हराना कैसे है। आमीन, हालेलुया। क्योंकि मैं कहूँगा 99.99% बिलीवर्स लोग इस एक ही स्पिरिट के अंदर स्ट्रगल कर रहे हैं। इसके अलावा मैं नहीं जानता कि और कुछ उनको सता रहा है। ये शर्म ही है जो उनको बार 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 उसी पोजीशन पर लाकर रख रही है। कितना लोग समझ रहे हैं? और आज उसी स्पिरिट को हम आज एक्सपोज करेंगे और परमेश्वर के वचन के द्वारा हम सीखेंगे। और मैं चाहूँगा आज आप अपनी बाइबल को खोलें, केवल दो वचन आप आज मेरे साथ पढ़ेंगे और उस वचन को हम, उस वचन की मिस्ट्री को आज हम सीखेंगे। आमीन, हालेलुया। मरकुस रचित सुसमाचार उसका ग्यारहवां अध्याय वचन बारह से लेकर चौदह तक हम पढ़ेंगे। मरकुस रचित सुसमाचार उसका ग्यारहवां अध्याय वचन बारह से लेकर चौदह तक हम पढ़ेंगे। दूसरे दिन जब वे बैतनिय्याह से निकले तो उसको भूख लगी। वह दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए, पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया, क्योंकि फल का समय न था। इस पर उसने उससे कहा, अब से कोई तेरा फल कभी न खाए। और उसके चेले सुन रहे थे। आमीन, हालेलुया।
मैं चाहूँगा आप उस वचन के ऊपर गौर करें और प्रभु आज आपसे क्या बात करना चाहते हैं समझे। क्या आपको लगता है प्रभु Yeshu Masih को भूख लगी और उसको कुछ खाने को नहीं मिला तो उसने एक पेड़ को श्राप दे दिया? क्या आपको लगता है आपका प्रभु Yeshu Masih इतना शॉर्ट टेम्पर था, उसको इतना जल्दी गुस्सा आ जाता था? नहीं, कुछ बातें उसने जानबूझकर की है ताकि हम उससे सीखें। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उस अंजीर के पेड़ को जो श्राप मिला, क्यों मिला, उसका कारण था उस पर कोई फल नहीं था। लेकिन मैं आज आपको फल के बारे में नहीं बताने वाला। हमको पता है हम मसीह होने के नाते हमें फल देना चाहिए, ये हमने अब तक सीखा है। लेकिन क्या पर्पस है उस पेड़ को प्रभु Yeshu Masih ने श्रापित किया? आमीन, हालेलुया। वही मिस्ट्री मैं आज आपको रिवील करने जा रहा हूँ और मैं चाहता हूँ इस वचन को बड़ी गंभीरता से समझे और इस वचन को समझने के बाद ही आप जान सकेंगे वो स्पिरिट ऑफ शेम आपके जीवन में कहाँ अधिकार जमा रहा है। आमीन, हालेलुया। बाइबल कहती है प्रभु Yeshu Masih को भूख लगी और उसने दूर से देखा एक अंजीर का पेड़, वो हरा पेड़ था। हालेलुया। कहिए वो हरा पेड़ था। हरा पेड़ होने का मतलब क्या है पता है? एक व्यक्ति है जो प्रार्थना भी कर रहा है, उपवास भी कर रहा है, परमेश्वर के वचन को समझ रहा है, प्रार्थना भी कर रहा है, वचनों को पढ़ रहा है, वचनों को मेमोराइज कर रहा है, वचनों को नॉलेज ले रहा है, सब कुछ सीख रहा है, लेकिन उसके ऊपर कोई फल नहीं है। और आज बहुत सारे मसीह लोग हरे भरे हैं लेकिन कोई फल नहीं है। क्यों नहीं पता है? वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कुछ पल मेरे मेरे साथ थोड़े पास्ट में चलिए। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आदम और हवा ने अपने जीवन में पाप किया, उन्होंने क्या किया पता है? भले और बुरे के ज्ञान का फल खाने के बाद उनकी आंखें खुल गई। वो कौन सी आंखें थी पता है? आदम और हवा को पहले से पता था कि वो नग्न थे, उनके ऊपर कोई कपड़े नहीं है, लेकिन बाइबल कहती है और उनको उसमें कुछ भी संकोच नहीं लगा। वो हर दिन एक दूसरे को नंगा देख रहे थे और एक दूसरे को नग्न देख रहे थे, लेकिन फिर भी उनके अंदर कोई शर्म नहीं थी। लेकिन जिस वक्त उन्होंने भले और बुरे के ज्ञान के फल को खा लिया, शैतान के भरमाने के बाद इमीडिएटली उनकी आंखें खुल गई। वो आंखें कौन सी थी पता है? द स्पिरिट ऑफ डिसर्नमेंट, जो पवित्र आत्मा के नौ वरदान हैं, नौ वरदानों में से एक वरदान है स्पिरिट ऑफ डिसर्नमेंट। उनके अंदर एक परखने वाली आत्मा आ गई जो उनके लिए उस समय के लिए नहीं रखी थी। हालेलुया। कितने लोग समझ रहे हैं? जब एक व्यक्ति भरे भले और बुरे के फल को खा लेता है, उसके अंदर डिसर्नमेंट आ जाती है, उसको समझ में आ जाता है, उसको परखने वाली आत्मा मिल जाती है कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है।
वो फल बुरा नहीं था। आज परमेश्वर चाहते आपके अंदर वो हो, लेकिन उस समय ऐसा परमेश्वर ने क्यों होने दिया? उसके उसके पीछे एक वजह थी, क्योंकि एक छुप कर रहने वाली आत्मा उस जगह पर अपने अधिकार को लेने की कोशिश कर रही थी, वो है शर्म। इमीडिएटली जिस वक्त उन्होंने वो फल को खाया, इमीडिएटली वहां पर जब उनकी आंखें खुली और उन्होंने देखा कि वो नंगे हैं, और उन्होंने तुरंत अपने आप को क्या किया पता है? उन्होंने अंजीर के पत्तों को सिलकर अपने आप को ढका। अंजीर के पेड़ की पत्तियों से लेकर उन्होंने कुछ बनाया होगा और उसने उसके द्वारा अपने आप को ढका। और यहाँ पर प्रभु Yeshu Masih वहीं पर उस बात को एक्सपोज कर रहे हैं। जब आप अंजीर के पेड़ की तरह हरे भरे होने के बाद भी अपने आप को ढकने की कोशिश करते हो, अंजीर का पेड़ राइचियसनेस को ठहराता है, राइचियसनेस को दर्शाता है, धार्मिकता को दर्शाता है। परमेश्वर ने आदम और हव्वा पर अपना क्रोध क्यों जताया पता है? फल खाया इसीलिए नहीं, एक्चुअली उन्होंने अपनी गलती को छुपाने के लिए जो धार्मिकता के वस्त्र पहने जो उनको नहीं करने चाहिए थे। जब उन्होंने अपने आप को अपने आप को रिप्रेजेंट करते समय हम नग्न नहीं है दिखाने के लिए परमेश्वर के सामने ऐसे गए कि हम प्रार्थना भी कर रहे हैं प्रभु, हम उपवास भी कर रहे हैं, हम सब कुछ कर रहे हैं, हम दान दशांश दे रहे हैं, हम सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्या प्रभु आपको जानते हैं सचमुच? जब आदम और हव्वा उस प्रकार परमेश्वर के पास गए, हाँ, तो प्रभु ने देखा नहीं नहीं कुछ गड़बड़ है, मैंने इन लोग को ऐसे नहीं बनाया है, ये वस्त्र मैंने नहीं दिए, ये मेरी धार्मिकता नहीं है जो मैंने इनको दी है। हालेलुया। कितने लोग समझ रहे हैं? जब एक मसीह व्यक्ति अपने आप को एक अपनी बनाई धार्मिकता से सजाता है, वो परमेश्वर की नज़र में पाप से भी ज़्यादा घृणा लाने वाली बात होती है। परमेश्वर पापियों से प्रेम करता है, पाप से नफरत करता है, लेकिन सबसे बड़ा पाप अगर परमेश्वर की नज़र में कुछ है, अपने आप को धर्म के वस्त्र अपने हिसाब से पहनाना। जो सच्चा धार्मिक व्यक्ति होगा प्रभु Yeshu Masih की धार्मिकता को अपने ऊपर पहन लेगा। आमीन, हालेलुया। कितने लोग समझ रहे हैं? प्रभु Yeshu Masih ने उस कारण उस पेड़ को श्राप दिया, तुम हरे भरे तो होते हो, तुमको लोग देखते हैं तुम हरे भरे हो, प्रार्थना कर रहे हो, उपवास कर रहे हो, दान दशांश दे रहे हो, सब कुछ है तुम्हारे पास, सब कुछ कर रहे हो, लेकिन क्या परमेश्वर की नज़र में आप उस फल को एक फल तो दे पा रहे हो क्या? क्या आपके अंदर उस लायक कुछ तो है क्या? परमेश्वर को जब वो आपके पास आए तब आपको देख सके, आपके पास कोई फल उसे मिले। आमीन। कितने लोग समझ रहे हैं? बाइबल कहती है आदम और हवा ने जब उस फल को खाया, इमीडिएटली उनके अंदर शर्म आ गई और शर्म के कारण उन्होंने धार्मिकता के वस्त्र पहन लिए जो वे उनके बनाए थे। अंजीर की पत्तियों को सिलकर उन्होंने पहन लिया। अंजीर की पत्तियां, अंजीर का पेड़ धार्मिकता को दर्शाता है और यह वो चिन्ह था यहूदियों लोग के लिए कि मैंने तुम्हारी धार्मिकता को तुच्छ जाना है, क्योंकि जो तुम कर रहे हो परमेश्वर की नज़र में योग्य नहीं है। आज वैसे ही बहुत सारे लोग अपने ही मार्गों पर चल पड़े हैं। उन्होंने प्रभु Yeshu Masih की धार्मिकता की खोज ही नहीं की। इसलिए मत्ती उसका छह अध्याय वचन तैंतीस कहता है, तुम सर्वप्रथम परमेश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज करो। क्यों कह रहा है वचन ये? परमेश्वर का राज्य उसकी धार्मिकता में है। जब आप मसीह की धार्मिकता को अपने जीवन में लाते हो, परमेश्वर का राज्य आपके अंदर आना शुरू हो जाता है। आमीन, हालेलुया। लेकिन ये स्पिरिट ऑफ शेम एक व्यक्ति के जीवन में कैसे आता है पता है? जब एक व्यक्ति का जन्म होता है तब उसका तारा स्वर्ग से निकलता है और जो शाइन करता है, शैतान उस तारे को देखकर समझता है कि इस व्यक्ति के लिए परमेश्वर ने क्या रखा है। क्या आपको लगता है शैतान इतना अनपढ़ है? नहीं, बाइबल उसे भरमाने वाला कहती है। और जब जब बाइबल में आपको देखने को मिलेगा कि शैतान हर जगह लोगों को क्या कर रहा है, भरमा रहा है। लेकिन वो कैसे भरमाता है पता है? वो व्यक्ति के अंदर पहले शर्म डालता है और जब शर्म आती है वो व्यक्ति उसके लिए एक बहुत ही आसान साधन बन जाता है कि वो कैसे भी उसको मैनिपुलेट कर सकता है, कैसे भी उसे चला सकता है। लेकिन आज उस स्पिरिट को आप डिफीट करोगे Yeshu Masih के नाम से, क्योंकि शैतान ने आपके तारे की ब्राइटनेस कम कर दी है। शर्म के बदले जो ग्लोरी आपको मिलनी थी वो ग्लोरी को उसने ढक दिया है। लेकिन आज मेरे साथ कहिए, आइए हम प्रार्थना करेंगे। मेरा विश्वास है परमेश्वर ने इस वचन के द्वारा आपसे बात की है और आज पश्चाताप करें। अगर आपने अपने धार्मिकता को अपने हिसाब से सजाया है तो प्लीज़ बंद करें और परमेश्वर के सामने सरेंडर हो जाए, क्षमा मांगे। प्रभु मैं नग्न होकर ही तेरे पास आऊंगा, मैं पाप किया हो, मैंने कुछ भी किया है, मैं वैसे ही तेरे पास आऊंगा। प्रभु मुझे उस ग्लोरी में बदल, Yeshu Masih के नाम से। ले ब्राठा का राबा सोठे के ले मांडे या राकाबा रिपा का राखुस ठेले बेरिया मांडोरो को शलाबादे अलाहा। Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. मैं चाहता हूँ आज मेरे साथ आप प्रार्थना करें Yeshu Masih के नाम से।
उस हर एक तारे को, जो जो व्यक्ति मुझे देख रहे हैं, उस हर एक व्यक्ति के तारे को जिस शैतान ने ढक दिया है, उसकी ब्राइटनेस कम कर दी है, उसकी ग्लोरी कम कर दी है, उसकी ग्लोरी को ढाप दिया है, तो कि वो व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी आशीषित ना हो सके। उस शर्म की आत्मा को मैं डांटता हूँ Yeshu Masih के नाम से। ले प्राथा का सुथे के रिपोकोटोलो कामा शेंटेलिया बाराडाहा राबा मामांडेले को राबा शेकेले बेहले। I command those devils in the name of Jesus. उस हर एक व्यक्ति के तारे को छोड़ के जाए Yeshu Masih के नाम से। उस तारा चमकने पाए Yeshu Masih के नाम से। वो हर एक व्यक्ति का तारा आज से चमकने पाए Yeshu Masih के नाम से। जब आपका तारा चमकेगा, आपके अंदर वो ग्लोरी दिखना शुरू हो जाएगी, आपके जीवन से वो शर्म निकलेगी Yeshu Masih के नाम से, और शर्म की आत्मा निकल जाएगी Yeshu Masih के नाम से। रेबा खाता राबा टेको रोमोन सेकेरिया बहा रिबा खाराबा सोको रेबे मेमा किरोनो सेटेले बहारा लाबा। Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. परमेश्वर आपके जीवनों को छुए और आपके तारे को चमकाने पाए Yeshu Masih के नाम से। आज से आपका तारा चमकने पाए Yeshu Masih के नाम से। हर एक बंद पड़ा काम खुलने पाए Yeshu Masih के नाम से। जिस जिस जगह पर आप शर्म को देख रहे हो, वो शर्म ग्लोरी में बदलेगी Yeshu Masih के नाम से। Right now in the name of Jesus. रेपाकातु राबा सेटेले मांडेले किरी बहा बारोकोटोले मांडेले किरिया बहा जोक्रोले मा। Thank you Holy Spirit, thank you Jesus. पवित्र आत्मा पिता, हम आपकी स्तुति करते हैं। आपकी धार्मिकता के वस्त्र हमें पहनाए परमेश्वर, और सच्ची धार्मिकता हमारे जीवन में आने पाए। हम क्यों प्रार्थना नहीं कर पा रहे? क्योंकि वो शर्म की आत्मा हमें सता रही थी। आज से वो शर्म की आत्मा निकलेगी। आज से आप प्रार्थना करने वाले लोग बनेंगे। आज से आप उपवास करने वाले लोग बनेंगे। आज से आप किंगडम गिवर बनेंगे Yeshu Masih के नाम से। आप मांगने वाले नहीं बल्कि देने वाले बनेंगे Yeshu Masih के नाम से। रेपाटू नामा सेटेले कीबा आरूठा काबाजे। Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you Jesus. पवित्र आत्मा परमेश्वर पिता, हम आपकी स्तुति करते हैं, हम आपकी महिमा करते हैं। आपके लोगों के संग आपने बात की और इस धार्मिकता को हमारे जीवन में लाया, जो परमेश्वर के पुत्र की धार्मिकता है, जो मसीह यीशु की धार्मिकता है। आज से हम उस धार्मिकता को पहनेंगे Yeshu Masih के नाम से। दया करे परमेश्वर पिता, हम आपकी स्तुति करते हैं, हम आपकी महिमा करते हैं। सारा आदर, सारा जलाल, सारी महिमा आपको देते हुए प्रार्थना हम सब मिलकर Yeshu Masih के नाम से करते हुए सुन और कबूल कर मेरे पिता। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। परमेश्वर आप सबको ब्लेस करे। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें। आपके कमेंट्स, लाइक और शेयर ही आपका सपोर्ट है। जितना आप इन इन चीज़ों को ज़्यादा करेंगे, ये, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग बचाए जाएंगे। और जो लोग अपनी लाइफ में, जो लोग सचमुच अपने लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, परमेश्वर की दया को पाएंगे। आमीन, हालेलुया। परमेश्वर आप सबको ब्लेस करे। सबको जय मसीह की। Praise the Lord, God bless you all. Thank you.